ओम श्री गणेशाय नमः। ओम श्री महालक्ष्मी नमः। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे दीपावली पूजन में हमें कौन-कौन सी आवश्यक सामग्री चाहिए, उन सामग्रियों को किस प्रकार से किस रेशियो में लेना है, वह सभी चीज़ें जानेंगे। ये सभी चीज़ें पहले से ही आप इकट्ठा करके रख लीजिएगा ताकि पूजा के समय आपको कोई भी उलझन ना हो, क्योंकि एक भी सामान कम पड़ जाता है ना तो हमारे मन में तरह-तरह के फिर शंकाएं उठने लगती हैं। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। दीपावली का पूजन सनातन धर्म को मानने वाले प्रत्येक घर में होता है। इसके लिए हमें जो आवश्यक सामग्री चाहिए उसे हम देख लेते हैं। तो एक पूजा की चौकी लेंगे, उस पर आसन पीला या फिर लाल बिछा हुआ होना चाहिए। भगवान श्री गणेश और माता महालक्ष्मी की प्रतिमा लेंगे। यदि मिट्टी की ले सके तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मिट्टी को शुद्ध माना जाता है। यदि आपके पास धातु की प्रतिमा पहले से ही है तब आपको मिट्टी की प्रतिमा लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। श्री यंत्र, यदि आपके पास श्री यंत्र नहीं है तो इस धनतेरस पर श्री यंत्र अवश्य ही खरीदें। श्री यंत्र को खरीदना घर में माँ लक्ष्मी को निमंत्रण देना होता है और इसकी ऊर्जा बहुत ही तेज होती है। जल से भरा हुआ एक कलश लेंगे। कलश की कंठी पर मौली धागा हमने बांध लिया है और उस पर स्वास्तिक बना लिया है। कलश में गंगा जल सबसे पहले डालें और फिर शुद्ध जल से कलश को भर लें। साथ में आम या फिर पान अशोक के पत्ते आप लें जो कि कलश पर हम स्थापित करेंगे। कलश में हमने हल्दी, दुर्वा, सुपारी, लौंग, इलायची, इत्र और सिक्का डाला है। ये जो हम आम के पल्लव या फिर अशोक के पल्लव डालते हैं ये विषम संख्या में होने चाहिए, जैसे कि पाँच, सात, नौ, ग्यारह। साथ ही लेंगे पुष्प और पान के पत्ते। कमल का पुष्प माँ लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है तो कमल का पुष्प अवश्य ही ढूंढ लें। और यदि बाई चांस आपको कमल का पुष्प ना मिल पाए तब गुलाब के फूल जरूर रखें। ये पान के दो पत्ते हमने लिए हैं, साथ ही थोड़े से अलग से फूल हमने लिए हैं। यदि आपको गेंदे का फूल मिल जाता है तो उसे भी पूजा में शामिल करें। लक्ष्मी पूजा में सप्त धान का खास कर इस्तेमाल किया जाता है पूजा के समय। सप्त धान पूजा दुकान में यदि आप मांगेंगे तो आसानी से मिल जाएगा। जब आप पूजा कर रहे हों तब एक लोटा जल भर करके जरूर रखना है। ऐसा बिल्कुल ना करें क्योंकि ज़्यादातर लोग ये गलती करते हैं। शास्त्र वैसे भी कहता है कि आप जब भी कोई पूजा कर रहे हों या जब भी कोई अनुष्ठान कर रहे हों तब एक लोटा जल जरूर वहाँ पर भर के रखना चाहिए। पूजा में दो दीपक अनिवार्य है, एक घी का और दूसरा सरसों के तेल का। सरसों के तेल में हम लाल रंग की बाती का इस्तेमाल करेंगे और घी के दीपक में हम रुई की बाती का इस्तेमाल करेंगे।
हल्दी, धूप, माचिस और अक्षत जो कि रंगे हुए हैं। हल्दी या केसर से आप पहले से ही चावल को अच्छी प्रकार से रंग के रख लें। आरती करने के लिए हमने एक पात्र ले लिया है और आरती में डालने के लिए साथ ही भीमसेनी कपूर लें। बहुत सारे लोग पूजा में टिकिया वाली जो कपूर आती है उसका इस्तेमाल करते हैं, उसका इस्तेमाल पूजा में नहीं करना चाहिए। भीमसेनी कपूर जो होती है घर से सारी निगेटिविटी को समाप्त करने का काम करती है और ये बहुत ही शुद्ध होती है, इसलिए भीमसेनी कपूर का इस्तेमाल करना चाहिए। माँ लक्ष्मी की पूजा है तो यह चीज़ें अनिवार्य हैं। इसमें हमने लाल गुंजा लिया है, ये बहुत ही छोटे होते हैं, ये देखिए लाल गुंजा आसानी से पूजा की दुकान में मिल जाएंगे। ये काली हल्दी है, यदि बाई चांस आपको काली हल्दी ना मिल पाए तब आप गांठ वाली हल्दी ले सकते हैं। गोमती चक्र हमने लिया है और कौड़ियाँ ली हैं। सुपारी इसमें मैंने अभी नहीं रखा है तो सुपारी भी आप रख लें। एक चांदी का सिक्का जिसमें माँ लक्ष्मी और भगवान श्री गणेश दोनों ही बैठी अवस्था में हों। यदि ये सभी चीज़ें ना मिल पाएँ तब देखिए इस तरह से पैकेट में सब कुछ बना हुआ आता है। इसमें सारी आवश्यक चीज़ें होती हैं जिन्हें आप धन पोटली में इस्तेमाल करते हैं। ऐसा भी मार्केट में बना हुआ मिलता है। तो इन चीज़ों का इस्तेमाल माँ लक्ष्मी की पूजा में अवश्य ही किया जाता है, इसे भी पूजा में आप शामिल करें। माता महालक्ष्मी की पूजा में भोग बहुत आवश्यक होता है। माता महालक्ष्मी की पूजा की में नारियल का इस्तेमाल विशेष रूप से किया जाता है। एक तो कलश पर स्थापित करने के लिए, दूसरा भोग लगाने के लिए। ये पंचमेवा है, इससे आप हवन भी कर सकते हैं और इसका भोग भी लगा सकते हैं। साथ में हमने लावा लिया है जो कि माँ लक्ष्मी पर इस दिन डाला जाता है। ऋतु फल लेंगे और बतासा लेंगे। बतासा जो है वो माता महालक्ष्मी को बहुत अधिक प्रिय है और भगवान श्री गणेश को लड्डू विशेषकर प्रिय माना जाता है। भोग में हम जल भी लेंगे क्योंकि भोग जब हम लगाते हैं तो जल भी अर्पण करते हैं। साथ ही लेंगे वस्त्र, तो वस्त्र इसमें माता लक्ष्मी के लिए और भगवान श्री गणेश दोनों के लिए है और ये श्रृंगार की सामग्री है जो माँ लक्ष्मी को हम अर्पण करेंगे। पूजा के बाद हम इनका किस प्रकार से इस्तेमाल करेंगे वो अगले वीडियो में हम देखेंगे। लौंग और इलायची अनिवार्य है, इसे आप हवन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये गुलाब का इत्र है जो माँ लक्ष्मी के पूजा में इस्तेमाल किया जाता है और किस प्रकार से इस्तेमाल होगा वो भी हम आगे जानेंगे। पूजा में अर्पण करने के लिए सिंदूर लेंगे और साथ ही लेंगे कुमकुम, अष्टगंध, चंदन। ये देखिए ये हमने कुमकुम लिया है जिसे रोली भी बहुत जन बोलते हैं, और पीला चंदन ये हमने लिया है।
ये मैं खोल कर आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए पीला चंदन है, तो पीला चंदन भी अवश्य ही रखें। मौली हमने लिया है और ये छोटा सा कपड़े का हमने टुकड़ा ले लिया है जिसे हम नारियल पर लपेटेंगे, क्योंकि नारियल को ऐसे ही नहीं चढ़ाया जाता है। दक्षिणा आप जो आपकी इच्छा हो वह रख लें। एक रुपये का सिक्का मैं ऊपर से इसलिए रख रही हूँ क्योंकि कलश में ये डालना होता है। माँ लक्ष्मी की पूजा में हवन विशेष रूप से किया जाता है। यदि आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो आप तिल के द्वारा हवन कर सकते हैं, कमल गट्टे के द्वारा हवन कर सकते हैं, बतासे के द्वारा पान से हवन कर किया जा सकता है। तो जो आपकी सामर्थ्य हो उन सभी चीज़ों को हवन के लिए पहले से ही इकट्ठा करके रख लें। साथ में हम लेंगे ये धान और पूजा हो रही है तो यहाँ पर झाड़ू का इस्तेमाल ज़रूर करें। जो धनतेरस पे आप झाड़ू खरीदते हैं उसकी भी पूजा यहाँ पर अवश्य ही की जाती है। यदि आप धनतेरस पर पूजा कर चुके हैं तब तो कोई बात नहीं, वरना धनतेरस पे जो झाड़ू खरीदी जाती है उसका इस्तेमाल, उसका पूजा जो है वो दीपावली के दिन की जाती है। इस प्रकार से पूजा की सभी सामग्रियों को यदि आप पहले से ही इकट्ठा करके रख लेते हैं तो पूजा में आपको कोई उलझन नहीं होने वाली है। दिवाली की पूजा में धनतेरस के दिन जो भी आप बर्तन खरीदते हैं, यदि सोने चांदी के जो सिक्के खरीदते हैं या आभूषण खरीदते हैं, उन्हें भी पूजा में शामिल किया जाता है। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।